विश्व कफ जीतने के बाद और भारत के इतने अच्छे प्रदर्शन के बाद जो तस्वीर सामने आई है वो भाउट कर देने वाली है इन तस्वीरों से रोहिक शर्मा हादिक पाद्या विराज कोली सभी रोती में नजर आ रहे हैं लेकिन इस रोती भी तस्वीर में भी मन को गदगद कर रही है सब कहते होंगे कि सब फ्लियर रोप क्यों रहे हैं लेकिन अगर देखा जाए तो इनी तस्वीरों का तो सभी का इंधिजार था इस परल और इस छण को लोगों ने जिस तरीके से गले लगाया है उसमें आसू निकलना तो वाकिफ है याद हो कि भारते टीम को 2011 के बाद कभी वर्ड कफ नहीं दिन हर बार कोई न कोई गलती की वज़र से या मैच और विश्रुकप के ट्रॉपी हाथ से निकल पूती ही गई लेकिन इस बार विराट कोली की दमदार बारी जो इक शर्मा की कप्तानी ने विश्रुकप को अपने नाम कर भी लिया बज़ारी 11 के बाद जो तस्वीर सामने आई है उन तस्वीरों में ऐसा लगता है कि जैसे उसमें खो जाए इन तस्वीरों को देखने के लिए पूरे 135 करोड देशवासी कम से इंतजार कर रहे थे लेकिन आखिर कार उनका इंतजार खत्त हुआ और 13 सालों के बाद टीम इंडिया वर्ल्ड कप भी आज पुरे देश को हाथ टीम वर्ड कर्व है यादो 2023 को वर्ल्ड कप कैसे हाथों से निकल गया था हमारे यस ट्रॉफिक और उसके दिन टीम इंडिया के साथ साथ कोई भारत रोए थे उस दिन नोहित शर्मा भी रोए थे विराज कोहली भी रोए थे जिनके परिबार वालों ने उन्हें सभाला था लेकिन इस बार दे भी रोए थे बस अंतर इतना है कि इस बार उशी क्या दो